दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम इलेक्ट्रिकल licence के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि इलेक्ट्रिकल licence Madhya Pradesh से किस प्रकार बनाया जा सकता है। Madhya Pradesh से अभी तक जितने भी licence बनते थे उनके लिए आपको एग्ज़ाम देना पड़ता था, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि बिना एग्ज़ाम के इलेक्ट्रिकल licence किस प्रकार बनाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, यदि आप इलेक्ट्रिकल licence बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। इलेक्ट्रिकल licence बनाने के लिए आपको गूगल ओपन करना होगा। गूगल में जाकर आपको एमपी ऑनलाइन वायरमैन टाइप करना होगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने टाइप कर दिया है। ये टाइप करने के बाद एक नेक्स्ट पेज खुलेगा। नेक्स्ट पेज के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर एनर्जी डिपार्टमेंट लिखा है, तो एनर्जी डिपार्टमेंट पे हमें क्लिक करना होगा। एनर्जी डिपार्टमेंट में क्लिक करेंगे तो इस तरह का एक पेज खुलेगा। यहाँ पर हमारे पास apply for supervisor exam form, apply for wireman exam form, apply for wireman without exam form और इसी के नीचे apply for supervisor without exam form का भी ऑप्शन आता है। तो यहाँ पर हम wireman licence के बारे में बात कर रहे हैं, तो wireman licence वाले पे हम क्लिक कर देंगे। wireman licence पे क्लिक करने पर इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे नीचे की तरफ लिखा है wireman without exam application form, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म निकल कर आ जाएगा। इस फॉर्म को हमें फिल करना होगा। इस फॉर्म को कैसे फिल करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ सबसे ऊपर की तरफ दो ऑप्शन दिए गए हैं, डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल। तो यदि आप इंडस्ट्रीज के लिए wireman licence बनाना चाहते हैं तो आपको इंडस्ट्रीज पर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना होगा। एक तरफ आपको इंग्लिश में नाम लिखना होगा और दूसरी तरफ हिंदी में लिखना होगा। हिंदी में लिखने के लिए हम यहाँ पर ट्रांसलेटर का यूज़ करेंगे। ट्रांसलेटर के लिए आप देख सकते हैं मैंने एक अलग विंडो खोल ली है और यहाँ पर हमने ट्रांसलेट टाइप कर दिया है। यहाँ पर मैंने अपना नाम कॉपी कर लिया है। कॉपी करके मैं इस ट्रांसलेट में पेस्ट करूँगा और दूसरी तरफ हमें हिंदी में नाम मिल जाएगा और इस हिंदी वाले नाम को मैं हिंदी वाले ऑप्शन में डाल दूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी दोनों में नाम आ गया है और हिंदी वाले नाम को इधर जो हिंदी में लिखा है इसके अंदर मैं पेस्ट कर दूंगा। इस तरीके से आप इंग्लिश और हिंदी के अंदर नाम लिख सकते हैं। इसके बाद आपको अपने पिताजी का नाम हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखना है। उसके बाद आपको जन्मतिथि डालनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर ईमेल आईडी डालनी होगी। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको मोबाइल नंबर डालना होगा, वोटर आईडी कार्ड या फिर कोई भी आईडी कार्ड का नंबर यहाँ पर आपको डालना होगा। उसके बाद आपको अपने घर का पता, जो आप वर्तमान में रह रहे हैं वहाँ का पता आपको हिंदी में टाइप करना होगा। हिंदी में लिखने के लिए आप वापस से ट्रांसलेटर का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर डेट डालनी होगी। ये डेट आपके मूल निवास की डेट होगी। आप जिस दिन से एमपी के अंदर या फिर Madhya Pradesh के अंदर रह रहे हैं उस डेट से लेकर आज तक की डेट आपको यहाँ पर डालनी होगी। उसके बाद यहाँ पर फिर से दो ऑप्शन दिए हुए हैं। इसके अंदर यदि आपके पास licence है तो आपको हाँ लिखना होगा और नहीं है तो आपको नो पर क्लिक करना होगा। तो हमारे पास licence नहीं है इसलिए हम यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपने टेंथ कब पास करी है, ट्वेल्थ कब पास करी है और आईटीआई कब पास करी है, वो सारी डिटेल यहाँ पर डालनी होगी। उसके बाद आपको अपने कंपनी का ब्यौरा यहाँ पर डालना होगा। आपने कंपनी कब ज्वाइन करी है, कंपनी की ईमेल आईडी क्या है, आपका एम्प्लॉय कोड क्या है, आपने किस तारीख से लेकर किस तारीख तक कंपनी ज्वाइन करी है। उसके बाद बिजली के कार्य का जो भी हमें अनुभव है वो संक्षेप में यहाँ पर लिखना होगा। उसके बाद हम किस ज़िले से बिलोंग करते हैं वो चीज़ हमें यहाँ पर डालनी होगी।
उसके बाद इसके अंदर हमें फ़ोटो और सिग्नेचर अटैच करने होंगे। फ़ोटो और सिग्नेचर की जो साइज़ है वो डेढ़ सौ के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और पीडीएफ के अंदर फ़ोटो और सिग्नेचर होने चाहिए। तो यहाँ पर हम फाइल को चूज़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने फ़ोटो डाल दिया है। अब हम सिग्नेचर भी इसके अंदर इसी तरीके से पुट कर देंगे। सिग्नेचर पुट करने के बाद हमें इसे सेव डिटेल्स पे जाकर क्लिक करना होगा। सेव डिटेल पे हम क्लिक करते हैं तो हम नेक्स्ट फॉर्म में चले जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का फॉर्म हमारे सामने खुलता है। यहाँ पर हमारा जो फॉर्म है पूरी तरीके से भरा हुआ है। इसके अंदर हमें कुछ और डॉक्यूमेंट अटैच करने होते हैं, वो हमें नीचे की तरफ दिखेंगे। इसके अंदर हमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट की लिस्ट ही दी हुई है, तो इसके अकॉर्डिंग हमें डॉक्यूमेंट अटैच करने होते हैं। सबसे पहले हमें फ़ोटो और हस्ताक्षर अटैच करने होते हैं, जो कि हमने इससे पहले वाले फॉर्म में अटैच कर लिया था। उसके बाद हमें वोटर आईडी, आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग licence इसके अंदर अटैच करना होगा। उसके बाद हमें चरित्र प्रमाण पत्र इसके अंदर अटैच करना होता है। मूल निवास प्रमाण पत्र की कॉपी डालनी होती है। उसके बाद टेंथ, ट्वेल्थ और आईटीआई के जो प्रमाण पत्र होते हैं उनकी कॉपी भी हमें इसके अंदर अटैच करनी होती है। हम जितने भी डॉक्यूमेंट अटैच करेंगे उनकी साइज़ डेढ़ सौ के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और सारे के सारे पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए। उसके बाद इसके अंदर हमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अटैच करना होगा। उसके बाद एक प्रशिक्षु पंजीयन सर्टिफिकेट होता है, वो इसके अंदर अटैच करना होता है, जो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। उसके बाद हमें वायरमैन विदाउट एग्ज़ाम का एक फॉर्म होता है, वो भी इसके अंदर अटैच करना होता है। उसका फॉर्मेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरीके से उसका फॉर्मेट हमें नेट पर मिल जाता है। नेट पर कहाँ पर मिलेगा वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊँगा। ये सारे डॉक्यूमेंट अटैच करने के बाद हमें प्रोसेस टू पेपर जाना होगा। प्रोसेस टू पेपर जाने पर हमें कुछ पेमेंट करनी होती है। पेमेंट के यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से हम कोई भी ऑप्शन चूज़ करके पेमेंट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने यूपीआई सेलेक्ट किया है, यूपीआई और पेटीएम के द्वारा मैं इसके अंदर पेमेंट करने वाला हूँ। आप देख सकते हैं जैसे मैंने पेटीएम खोला है तो दो सौ पैंतीस रुपये की ये पेमेंट मांग रहा है। दो सौ पैंतीस रुपये की पेमेंट हम इसके अंदर करके इस licence को बनवा सकते हैं। इसके अंदर मैंने आपको एक डॉक्यूमेंट बताया था जिसमें लिखा था wireman licence विदाउट एग्जाम। तो wireman licence विदाउट एग्जामिनेशन का एक फॉर्म होता है, वो फॉर्म इसके अंदर कहाँ से मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको गूगल पर जाना होगा, गूगल पर जाकर एम पी ऑनलाइन टाइप करना होगा और यहाँ पर जो लिखा है अप्लाई फॉर wireman licence, इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद इस तरह का पेज खुलेगा। इस पेज के अंदर यहाँ पर तीन चार पीडीएफ फाइल दी गई है। इसमें सबसे ऊपर वाली जो पीडीएफ फाइल है उसे ओपन करना होगा। इसे ओपन करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं यह फॉर्म खुल जाएगा। इसमें लिखा है परीक्षा हेतु स्व घोषणा पत्र, तो इसको फिल करके हमें इसमें अपलोड करना होगा। मैंने आपको इससे पहले वाला जो फॉर्म बताया था, फॉर्म के अंदर हमें इसे ही अपलोड करना होता है। इस, इस फॉर्म को भरने के बाद हमें कुछ पेमेंट ई मित्र में जमा करनी होती है। उस पेमेंट का रसीद नंबर हमें इस फॉर्म में लगाना होता है। तो फ्रेंड्स, आपको पता चल ही गया होगा कि इस फॉर्म को किस तरीके से फिल करना है और आप बिना एग्जाम दिए किस तरीके से licence बनवा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, इसके अंदर सारी डिटेल भरने के बाद, सारे फॉर्म अपलोड करने के बाद आपको कुछ पेमेंट जमा करनी होती है। पेमेंट जमा करने के बाद आपको एक नंबर मिलता है, उस नंबर से आप इस फॉर्म को ट्रैक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म किस लेवल तक पहुंच गया है। यदि आपका फॉर्म पूरी तरीके से कंप्लीट है, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी त्रुटि नहीं है, आपने सारे डॉक्यूमेंट सही तरीके से लगाए हैं, तो आपका licence जल्दी ही बन जाएगा। और यदि आपने किसी डॉक्यूमेंट को नहीं लगाया है या फिर गलत डॉक्यूमेंट लगा दिया है तो आपका licence रोक दिया जाएगा और आपको या तो बुलाया जा सकता है या फिर आपको वेरीफाई करने के लिए नया डॉक्यूमेंट भेजना होगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि इलेक्ट्रिकल licence एमपी के अंदर किस तरीके से बनाया जा सकता है, वो भी बिना एग्जाम दिए। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इसी तरह के वीडियो चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।